हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Thread Pulling Cracker यानी कि धागे वाला बम आखिर अंदर से काम कैसे करता है। जब हम इसको खींचते हैं तब ये ब्लास्ट करता है और इसके बचे हुए हिस्से पर हथौड़ा मारने पर भी ये ब्लास्ट करता है। दोस्तों, क्या आपने सोचा है कि एक नन्हा सा पटाखा इतने धमाके करता कैसे है? ये जानने के लिए हमें इसको अंदर से खोल के देखना होगा। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक ब्लेड लेके आया हूँ, इससे मैं खोलने की कोशिश कर रहा हूँ। ये काफ़ी टाइटली चिपका हुआ है, इसलिए खोलने में थोड़ी सी समस्या हो रही है और मुझे ये भी डर लग रहा है कि ऐसा ना हो कि ये ब्लास्ट कर जाए, क्योंकि एक बार मेरे हाथ में ये बम ब्लास्ट कर चुका है। दोस्तों, ऐसा लगता है जैसे कि किसी ने हथौड़ा मार दिया था। लेकिन अब ये पटाखा खुलने लगा है, तो अब बस इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने वाली हैं और अंदर से आखिर ये काम कैसे करता है ये पता चलने वाला है। दोस्तों, आप देख सकते हो ये पतला होते जा रहा है, लेकिन अभी तक इसके अंदर बारूद नहीं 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 अब बारूद आने लगी है। दोस्तों, आप देख सकते हैं इसके अंदर अब बारूद आ गई है, बहुत ही कम। दोस्तों, एक माचिस की तीली में भी इससे ज़्यादा बारूद होती है, इसमें उससे भी कम बारूद है। आप देख सकते हैं, मतलब आपको ढंग से दिखाई भी नहीं दे रही होगी। अब दोस्तों देख सकते हैं आप, हमारा ये हिस्सा एक टूट गया था, एक कोने में एक बूंद बारूद है, ये समझ सकते हैं आप, ज़रा सी बारूद है। अब दूसरा वाला हिस्सा हम खोल कर देखते हैं, इसमें भी उतनी ही बारूद होगी जितनी पहले वाले हिस्से में थी। बहुत ही कम बारूद पर धागा लगा के चिपका दिया जाता है और जब दोस्तों धागा और बारूद आपस में रगड़ते हैं तो उससे ही ये धमाका हमें सुनने को मिलता है। तो दोस्तों, एक ज़रा सी बारूद से कितना कमाल का पटाखा उनने बना दिया है। चलिए दोस्तों, अब इस बारूद में आग लगा के भी देखते हैं कि आग लगाने पर इस बारूद से कैसा रिएक्शन देखने को मिलता है।
और दोस्तों, इस पटाखे में इस्तेमाल हुई है टिकली वाली बारूद। तो आपको अगर इस पटाखे की सीक्रेट जान के मजा आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों, हम ऐसे वीडियो लाते रहते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Take Care, बाय बाय, जय हिंद।